दोस्तों, आज के वीडियो में हमारे द्वारा जो टेस्ट सीरीज चलाई जा रही थी उस टेस्ट सीरीज का नौवां वीडियो है। यदि आपको वीडियो अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें और अपने दोस्तों में जितना हो सके इस वीडियो को शेयर जरूर करें ताकि आपके दोस्त भी इस वीडियो को देखकर लाभ उठा सकें। तो आज का मैं वीडियो शुरू करता हूँ। आज का पहला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर वन, पहला मुस्लिम महिला अधिकार दिवस कब मनाया गया? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, करंट अफेयर से ये, और समय के अंदर ही आप आंसर करें। पाँच सेकंड का समय दिया जाएगा प्रत्येक क्वेश्चन के लिए, आप उस समय के अंदर ही आप प्रत्येक प्रश्न का आंसर करते रहें और वीडियो के अंत में जरूर बताएं कि आपके कितने प्रश्न सही हो रहे हैं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, एक अगस्त 2020 को पहला मुस्लिम महिला अधिकार दिवस मनाया गया। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर दो, निम्नलिखित में से किसे भारत के नए नियंत्रण और महालेखा परीक्षक के रूप में नियुक्त किया गया है? निम्न में से बताना है, ठीक। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा option number B, Girish Chandra Murmu. Girish Chandra Murmu ji को नए नियंत्रण और महालेखा परीक्षक के रूप में नियुक्त किया गया। ये पहले जम्मू कश्मीर के राज्यपाल थे। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर तीन, कौन सी दवा पादप की छाल से प्राप्त की जाती है? तो दोस्तों उस दवा का नाम है कुनैन। कुनैन की दवा जो है पादप की छाल से प्राप्त की जाती है। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर चार, पहली किसान रेल किन दोनों स्थानों के बीच चलेगी? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, पहली किसान रेल किन दो स्थानों के बीच चलेगी? तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, महाराष्ट्र में देव देवलाली और बिहार में दानापुर रेलवे स्टेशन तक। ठीक, ये आप याद कर लेंगे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर फाइव, सेब एवं नाशपाती में खाने योग्य भाग होता है, कौन सा खाने योग्य भाग होता है ये आपको बताना है। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, मसाल पुष्पासन। सेब और नाशपाती में मसाल पुष्पासन खाया जाता है। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर सिक्स, सारनाथ में बुद्ध का प्रथम प्रवचन कहलाता है, क्या कहलाता है ये आपको बताना है। तो दोस्तों यह कहलाता है धर्मचक्र प्रवर्तक, यानी ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर सेवन, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के निजी सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का निजी सचिव कौन बन गए हैं?
तो दोस्तों यह बनाए गए हैं हार्दिक सतीश चंद्र शाह, यानी ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर एट, शांत घाटी अवस्थित है, कहाँ अवस्थित है ये आपको बताना है, शांत घाटी। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, केरल में है, शांत घाटी केरल में है। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर नाइन, गैस इंजन की खोज किसने की? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ये gk का क्वेश्चन है और समय के अंदर ही आप आंसर करते रहें और वीडियो के अंत में जरूर बताएं कि आपके कितने प्रश्न सही हो रहे हैं। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, डेमलर ने गैस इंजन की खोज की थी। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर टेन, तमिलनाडु व आंध्र प्रदेश के तट का नाम है, क्या नाम है ये आपको बताना है, तमिलनाडु व आंध्र प्रदेश के तट का नाम। तो दोस्तों उस तट उस तट का नाम है कोरोमंडल, यानी ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर ग्यारह, निम्नलिखित में से किसने सोम प्रकाश नामक समाचार पत्र शुरू किया? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ईश्वर चंद्र विद्यासागर के द्वारा सोम प्रकाश नामक समाचार पत्र शुरू किया गया था। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर बारह, संयुक्त राज्य अमेरिका की किस पहाड़ी को पृथ्वी की सबसे धनी पहाड़ी कहा जाता है? gk का क्वेश्चन है दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो उस पहाड़ी का नाम है बूटे की पहाड़ी, यानी ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर तेरह, गंगा नदी को बांग्लादेश में किस नाम से जाना जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया यह प्रश्न है। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा option number A, Padma. Ganga नदी को बांग्लादेश में पद्मा के नाम से जाना जाता है, ये आप याद कर लेंगे। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर चौदह, देवनागरी लिपि में स्वरों की संख्या है कितनी है, ये आपको बताना है, देवनागरी लिपि में स्वरों की संख्या। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ग्यारह। देवनागरी लिपि में स्वरों की संख्या ग्यारह है, ये आप याद कर लेंगे। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर पंद्रह, किस राज्य के जिले ने नीति आयोग की आकांक्षात्मक जिला रैंकिंग में शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, करंट अफेयर्स से रिलेटेड है ये।
तो उसका नाम है छत्तीसगढ़। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर सोलह, निम्नलिखित में से किसे प्राथमिक चट्टानों की श्रेणी में रखा गया है? तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अग्नेय चट्टानों को प्राथमिक श्रेणी में रखा गया है। दोस्तों समय के रहते ही आप सभी प्रश्नों का आंसर करते रहें और वीडियो के अंत में ज़रूर बताएं कि कितने प्रश्न आपके सही हो रहे हैं और जितना हो सके इस वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर करें। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर सत्रह, प्राचीन भारत में पहला विदेशी आक्रमण किनके द्वारा किया गया था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों और ये gk का बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो यह आक्रमण किया गया था ईरानियों द्वारा, यानी ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। और यह कब किया गया था? तो यह किया गया था 550 ईसा पूर्व में। और किसके द्वारा किया गया था? तो यह किया गया था साइरस के द्वारा, ये आप याद रखेंगे। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर अठारह, श्रव परिसर में ध्वनि तरंगों की आवृत्ति क्या होती है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, काफ़ी बार एग्जाम में यह प्रश्न पूछा गया है। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, बीस हर्ट्ज से बीस हजार हर्ट्ज के बीच में। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर उन्नीस, किस बीमा कंपनी ने बहुत जरूरी है अभियान शुरू किया? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, यह करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, भारतीय एक्सा लाइफ इंश्योरेंस कंपनी। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर बीस, उन्नीस सौ सोलह ईस्वी में मद्रास में होम रूल मूवमेंट के प्रवर्तक कौन थे? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, gk का क्वेश्चन है ये। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा option number C, Annie Besant. अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, समुद्री घोड़ा किस वर्ग का उदाहरण है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, यह gk का क्वेश्चन है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, मत्स्य का। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की असफलता के बाद बहादुर शाह द्वितीय को कहाँ निर्वासित कर दिया गया था? तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, रंगून में। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, निम्नलिखित में से किस ग्रह को पृथ्वी की बहन कहा जाता है?
तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, शुक्र ग्रह को पृथ्वी का बहन भी कहा जाता है। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, अमरकंटक में कौन सी नदी का उद्गम होता है? तो दोस्तों अमरकंटक में जिस नदी का उद्गम होता है उसका नाम है नर्मदा। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, हाथ कंगन को आरसी क्या लोकोक्ति का सही अर्थ क्या है? तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, हाथ के कंगन को आईने में देखना। तो दोस्तों यहीं पे हमारा यह वीडियो समाप्त होता है। उम्मीद है कि आपको ये क्वेश्चन अच्छे लगेंगे और आपने सभी प्रश्नों का आंसर दिया होगा। अब मिलेंगे हम आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।